So hi everyone, welcome back to your favorite biology channel called Ozone Classes. My name is Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor. आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं morphology in flowering plants chapter के अंदर टॉपिक फ्रूट एंड सीड की। And after that we would be catering the very last topic of this chapter, जिसमें हम कुछ प्लांट फैमिलीज के बारे में डिस्कशन करेंगे। यानी लास्ट लेक्चर के बाद आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा and we would be starting some interesting chapters along with anatomy of flowering plants such as genetics और बायोटेक्नोलॉजी और some important topics of cytology और plant physiology. I'll let you know about that in my Telegram channel. You can join the Telegram channel by clicking on the link given in the description below. आज चर्चा करते हैं फ्रूट की और सीड की। सबसे पहले एक बेसिक डेफिनेशन समझ लेते हैं कि यार फ्रूट और सीड आखिर होता क्या है और ये बनते कैसे हैं। हम लोगों को मोटा-मोटा एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पता है एंड दैट ऑर्गेनाइजेशन इज कि ये है आपका एक फीमेल फ्लावर के अंदर स्टिग्मा, ये नीचे है आपका ट्यूब लाइक स्टाइल और ये सबसे नीचे बल्ज पार्ट है ओवरी, राइट। इस ओवरी के ऊपर एक कुशन लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो कि हमने कल देखा था, हमने प्लेसेंटेशन पढ़ी थी। तो एक कुशन लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जिसको हमने प्लेसेंटा बोला और इस प्लेसेंटा के ऊपर क्या प्रेजेंट है दोस्त, आपके ओव्यूल्स प्रेजेंट है, आपके ओव्यूल्स प्रेजेंट है। तो इसको अभी एक ओव्यूल हम लोग मान के चलते हैं और थोड़ा खुला बना लेते हैं क्योंकि हमारा पर्पस थोड़ा सा अलग है, राइट। अब यहां पर अगर आप देखेंगे then what is this structure, this particular structure is ovary, alright. And what is this particular structure, this particular structure is ovule. ये जो आपका स्टिग्मा है इसके ऊपर आके कौन बैठ जाता है, इसके ऊपर आके बैठ जाता है pollen grain from the male plant. तो ये पॉलन ग्रेन क्या करता है, यहां पर आकर के गिर जाता है और पॉलन ग्रेन जब यहां पर आकर के गिरा तो स्टिग्मा स्टाइल से होते हुए it reaches the egg for the fertilization purpose और ये आपका इस एग को फर्टिलाइज कर देता है, इस एग को फर्टिलाइज कर देता है। यानी यहां पे जो भी एग प्रेजेंट होगा उसको फर्टिलाइज कर देगा। There would be a proper double fertilization taking place in angiosperms, जो कि हम पढ़ चुके हैं in sexual reproduction of flowering plants. तो यहां पे डबल फर्टिलाइजेशन हो जाएगी। अल्टीमेटली क्या बनेगा, डबल फर्टिलाइजेशन से दो चीजें बनती हैं, क्योंकि नाम ही है डबल फर्टिलाइजेशन, तो दो तरीके की फर्टिलाइजेशन होगी। पहली फर्टिलाइजेशन जिसको हम सिनगैमी बोलते हैं, उससे आपका क्या बनेगा, मेल और फीमेल गैमीट फर्टिलाइज करके जाइगोट बनाएंगे। और दूसरा आपका यहां पर क्या बनेगा सर, दूसरा यहां पर क्या बनेगा आपका एंडोस्पर्म बनेगा।
खाने पीने का सामान बनेगा, एंडोस्पर्म बनेगा। एक हैप्लॉइड मेल गैमेट एक हैप्लॉइड फीमेल गैमेट के मिलने से डिप्लॉइड जाइगोट बना, और आपके एम्ब्रियो सैक के अंदर जो दो पोलर न्यूक्लियस थे उनका एक मेल गैमेट के साथ फ्यूज होने पर ट्रिप्लॉइड आपका एंडोस्पर्म बना। यह आपका जनरल केस है, ये मैं जस्ट एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहा हूं आपको। अब यहां पर क्या है, ये ओव्यूल जो है ये आफ्टर फर्टिलाइजेशन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये ओव्यूल जो है ये आफ्टर फर्टिलाइजेशन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये आफ्टर फर्टिलाइजेशन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, आपका सीड में। एंड ये जो ओवरी है ये आफ्टर फर्टिलाइजेशन किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, आपकी फ्रूट में। एंड ये जो फ्रूट है it is a characteristic feature of angiosperm, क्योंकि ये आपका और कहीं नहीं पाया जाता। बहुत सिंपल सी बात है। सीड आपको फिर भी देखने को मिल सकता है कि आप अगर सीडेड प्लांट्स की बात करें तो आपको जिम्नोस्पर्म के अंदर भी नेकेड सीड्स देखने को मिलते हैं। जिम्नोस्पर्म में नेकेड सीड्स होते हैं क्योंकि उनके ऊपर फ्रूट वॉल नहीं होती, यानी फ्रूट नहीं होता। और एंजियोस्पर्म में आपको फ्रूट देखने को मिलता है। तो एंजियोस्पर्म की खास बात क्या हुई कि फ्लावर भी इन्हीं में है और फ्रूट भी इन्हीं में है। तो फ्रूट क्या है आपका कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ एंजियोस्पर्म है कि एंजियोस्पर्म में फ्रूट आपका पाया ही पाया जाएगा। ऑलराइट, तो ये जो फ्रूट है अब इसकी महिमा के बारे में हमें समझना पड़ेगा। ये जो फ्रूट है मेरे दोस्त, तो अंदर बना लेते हैं हम लोग सीड, अंदर बना लेते हैं हम लोग सीड, और इस सीड के ऊपर क्या प्रेजेंट रहेगा, आपका फ्रूट प्रेजेंट रहेगा। इस सीड के ऊपर क्या प्रेजेंट रहेगा, आपका फ्रूट प्रेजेंट रहेगा, राइट। एंड इस फ्रूट की जो वॉल है, that particular wall is called as what, this particular wall is called as pericarp. Peri का मतलब पेरीफेरी यानी चारों ओर, कार्प मतलब फ्रूट। तो अंदर सबसे क्या है आपका सीड, बाहर क्या है आपका फ्रूट, और फ्रूट की जो वॉल है इसे हमने क्या बोल दिया, पेरिकार्प बोल दिया, यानी फ्रूट के चारों ओर। कार्प का मतलब है आपका फ्रूट। इसलिए आप कुछ टर्म्स भी सुनेंगे जैसे पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। पार्थेनो मतलब विदाउट फर्टिलाइजेशन, कार्प का मतलब carp is related to fruit always, यानी ऐसा फ्रूट जो बिना फर्टिलाइजेशन के बने उसे पार्थेनोकार्पिक फ्रूट बोलेंगे। अब फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुई, अगर फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुई तो क्या सीड बन पाएगा? ये तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन ही बनता है ना। फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुई तो क्या सीड बन पाएगा? नहीं। इसलिए parthenocarpic fruits are always seedless. अगर आप नेचुरल केले की बात करेंगे, बनाना की बात करेंगे, then it has some seeds and in fact a lot of seeds. But seed वाला बनाना खाने में लोगों को तकलीफ हो रही थी क्योंकि उन सीड्स को अलग कर पाना उस फ्लैशी फ्रूट से is very difficult, and that's why scientist decided it to be formed by parthenocarpy. And इसीलिए हम जो बनाना खाते हैं आज के दिन में उसके अंदर सीड नहीं है।
राइट, क्योंकि वहां पर फर्टिलाइजेशन नहीं हुई। पार्थेनोजेनेसिस, पार्थेनो मतलब विदाउट फर्टिलाइजेशन, जेनेसिस मतलब सीधा जनरेशन करना, यानी अब ऑर्गेनिज्म बन रहा है डायरेक्टली विदाउट फर्टिलाइजेशन, और कार्पी मतलब फ्रूट बन रहा है। इन दोनों शब्दों में हमें कंफ्यूज नहीं होना है। अब ये पेरिकार्प जो है ये दोस्त और मॉडिफाई हो सकती है। लेट्स से ये जो पेरिकार्प है ये और मॉडिफाई हो चुकी है, तो ये क्या कर सकती है, आउटर लेयर बना सकती है एपिकार्प, बीच का लेयर बना सकती है मीजोकार्प, एंड अंदर का लेयर बना सकती है एंडोकार्प, यानी it can also differentiate itself. Let's say for a reference आप आम का एक रेफरेंस ले लो, आप आम का एक रेफरेंस ले लो, आम की गुठली है, आम की गुठली, आम की गुठली के ऊपर एक लेयर बना हुआ है, आम की गुठली के ऊपर एक लेयर लगा हुआ है, हार्ड स्टोनी लेयर लगा हुआ है जिसको आप खा नहीं सकते, है ना। वो जो हार्ड स्टोनी लेयर है ये आपका एक लेयर हो गया सीड के ऊपर। इसके अलावा आप देखेंगे तो बीच में जो है वो खाने का आपका सामान है, यानी फ्लैशी मीजोकार्प है, एंड इसके ऊपर आम का छिलका है आपका, जो क्या हो जाएगा आपका एपिकार्प हो जाएगा। ये आपका आम का छिलका है। तो what is it? It is the mango, it is the mango fruit. सबसे सेंटर पे क्या है आपका सीड, उसके ऊपर क्या है आपके सीड की कवरिंग, जिसको हमने क्या बोल दिया एंडोकार्प। उसके बाद बीच में फ्लैशी एडिबल, खाते क्या हो आम के अंदर, गूदा खाते हो, मीजोकार्प। और बाहर वाला पार्ट इसका छिलका, ये क्या हो जाएगा आपका एपिकार्प। तो यहां पर क्या लिख दो, इनका नाम लिख दो, छिलका है, ठीक है। मीजोकार्प क्या है, फ्लैशी एडिबल पार्ट है, और एंडो आपका ये जो कार्प है ये क्या है, स्टोनी पार्ट है जिसको खा नहीं सकते। कोशिश कर सकते हो गुठली चूसने की, पर खा नहीं सकते, ठीक है। ये आपकी आम की स्ट्रक्चर हो गई। तो आम का जो फ्रूट है इसे प्यार से क्या बोलते हैं, मैंगो का जो फ्रूट है इसे प्यार से क्या बोलते हैं, ड्रूप बोलते हैं। मैंगो का जो फ्रूट है इसे प्यार से ड्रूप बोलते हैं, ठीक है। कोकोनट के फ्रूट को भी प्यार से ड्रूप बोलते हैं, लेकिन कोकोनट में क्या हो जाएगा दोस्त, कोकोनट में अगर आप देखेंगे तो यह अगर आपके कोकोनट का स्ट्रक्चर है और अंदर के साइड इसकी वाइट कर्नल है, तो ये जो कोकोनट का बाहर का पार्ट रहता है जो बहुत ही ज्यादा फाइब्रस रहता है, जिसके ऊपर you know आपके फाइबर्स लगे रहते हैं, ये जो फाइब्रस पार्ट है ये आपका क्या हो जाएगा, मीजोकार्प हो जाएगा। इसमें इसके बाहर कोई लेयर नहीं होती, यानी एपिकार्प नहीं होती, ये आपका मीजोकार्प है और मीजोकार्प कैसा है आपका, फाइब्रस है, इसे आप खा नहीं सकते, राइट। और आम की गुठली की चाहे आप बात करें, चाहे आप कोकोनट के सीड की बात करें, there would be one seed only, there is single seed. तो ड्रूप है ये भी, कोकोनट भी आपका क्या है, ड्रूप है। तो कोकोनट और मैंगो दोनों ड्रूप है। ड्रूप का मतलब एक ऐसा फ्रूट जो मोनोकार्पलरी सुपीरियर ओवरी से बना हो, यानी एक ऐसा फ्लावर हो इनका जिसमें मोनोकार्पलरी यानी सिंगल कार्पल हो, सिग्मा स्टाइल ओवरी, बस मेल बहुत सारे होंगे, कार्पल या पिस्टिल आपका एक है और उसमें सुपीरियर ओवरी है, यानी हाइपोगाइनस कंडीशन है। ऐसी कंडीशन को आप क्या बोलते हैं, ड्रूप फ्रूट बोलते हैं। ठीक है, ऐसी कंडीशन को आप क्या बोलते हैं, ड्रूप फ्रूट बोलते हैं। तो ड्रूप कैसे बना, monocarpellary superior ovary, monocarpellary superior ovary, ये आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, दिस इज रिगार्डिंग फ्रूट। काफी सारी बातें हैं बट इसमें से जनरल बातें आप बहुत सारी जानते होंगे, इसीलिए इस टॉपिक को पढ़ना थोड़ा सा आसान हो गया, बिकॉज हम ऑलरेडी काफी सारे डिस्कशन इस बारे में प्रीवियस टॉपिक्स में भी कर चुके हैं। But this is a complete topic in itself, कोई भी पॉइंट एनसीईआरटी का आपका छूटा नहीं है, so that you can easily grasp all the concepts very well. In fact we have started from basics, right? And now let's do the very same thing for seed. अगर आप एक बीज की बात करें तो एक बीज में आपको देखने को क्या मिलेगा? When you talk about a seed, तो जैसा मैंने आपको बताया था, एक ओवरी जो है वो राइप होकर के आफ्टर फर्टिलाइजेशन फ्रूट बनाती है। Similarly an ovule forms seed after fertilization. Ovule forms seed after fertilization, है ना? आफ्टर फर्टिलाइजेशन ओव्यूल जो है सीड बनाता है। अब यहां पर देखें, लेट्स से एक सीड है, ठीक है, इस सीड के ऊपर क्या लगे रहते हैं, सीड कोट लगे रहते हैं, यानी बाहर कुछ कवरिंग्स हैं। पूरे पे नहीं बनाते, छोटे से पे बना लेते हैं। This is first covering, let's say पूरा ही बना देते हैं यार। This is first covering, this is second covering, this is second covering, ठीक है। This is your seed, this is outer covering called testa, this is inner covering called tegmen, this is inner covering called tegmen. Seed है, उसके ऊपर टेस्टा टेगमेन, ठीक है। अब यहां पर इस सीड के अंदर what is present, the embryo is present inside, embryo is present inside. तो बाहर की साइड क्या है, टेस्टा एंड टेगमेन है, which are basically forming the seed coat. And यहां पर अंदर की साइड क्या है, आपका एम्ब्रियो है जो कि डेवलप होगा, है ना, एम्ब्रियो है। अब ये जो एम्ब्रियो है इसमें क्या क्या होता है, अब इस एम्ब्रियो में आपका एक होगी एम्ब्रियोनल एक्सिस।
एम्ब्रियोनल एक्सिस जिसपे सारा का सारा सामान पाया जाएगा, एंड कॉटिलिडन्स यहां पर हो सकते हैं, है ना। एक सीड है तो इसमें कॉटिलिडन भी होंगे, है ना, कॉटिलिडन्स होंगे। अब ये कॉटिलिडन एक है या दो, इस पे डिपेंड करता है कि आप इन्हें Monocot बोलोगे या Dicot. Let's say the cotyledon is one, तो what would be the name of the seed? It would be a monocot seed. Monocot, mono मतलब एक, कॉट मतलब कॉटिलिडन, टू डाइकॉट, डाई मतलब दो, कॉट मतलब कॉटिलिडन। ये आपके कॉटिलिडन्स हो जाएंगे, ठीक है। This is the thing that you need to understand. ये बेसिक्स है आपका सीड का। अब अगर आप एक Monocot या Dicot सीड को गौर से देखें तो आपको एक्चुअल में पता लग जाएगा कि क्या हुआ। अब जैसे ये आपका एक डाइकॉट सीड है, है ना। अब डाइकॉट सीड की अगर आप बात करें तो डाइकॉट सीड पे ये क्या है आपका एक्सिस हो जाएगी। डाइकॉट सीड पर ये क्या हो जाएगी, एक्सिस हो जाएगी। इस एक्सिस पर ये जो नीचे वाला पार्ट है, इस नीचे वाले पार्ट को हम क्या बोल देंगे, इस नीचे वाले पार्ट को हम बोल देंगे रेडिकल। और अगर इसको हमने बोला रेडिकल, आर फॉर रेडिकल, तो ये आर फॉर रूट सिस्टम बनाएगा। और ऊपर वाले पार्ट को हमने क्या बोला, प्लूम्यूल। ऊपर वाले पार्ट को हमने बोला प्लूम्यूल, तो यहां पर ये क्या बनाएगा, शूट सिस्टम बनाएगा। ये आपका शूट सिस्टम बनाएगा। ऑलराइट, और ये आपके क्या है, कॉटिलिडन्स हैं। ये आपके क्या है, टू कॉटिलिडन्स, जो कि फूड वगैरह स्टोर करेंगे। And if it contains two cotyledons then ultimately it becomes a dicot seed, it becomes a dicot seed. अब यहां पर this is a dicot seed of gram, basically आपको चना दिखाया गया है। चने में अगर आप देखेंगे तो यहां पर एक रीजन होता है जिसको हम क्या दे, नाम देते हैं, हाइलम नाम देते हैं। हाइलम को क्या करेगा, इस सीड को कनेक्ट करेगा फ्रूट से, कनेक्ट्स सीड टू फ्रूट। लेकिन जब इस बीज को आप बोएंगे जमीन के अंदर, इसको जब आप जमीन के अंदर उगाने की कोशिश करेंगे तो यहां पर एक रीजन होगा जिसको हम कहते हैं माइक्रोपाइल। ये माइक्रोपाइल एक छोटा सा छेद है जो आपका ऑक्सीजन वगैरह अंदर लेगा, जो आपका वाटर वगैरह अंदर लेगा एंड इस सीड को जर्मिनेट कराने में हेल्प करेगा। सो ये दोनों चीजें क्या हो गई, ये दोनों चीजें तो आपकी कॉटिलिडन हो गई, ये आपका हाइलम हो गया जो कनेक्ट करेगा सीड को फ्रूट से, एंड इसके बाद ये आपका माइक्रोपाइल हो गया जो ऑक्सीजन और एच टू ओ को का आदान प्रदान करेगा basically at the time of germination. अगर आपने एक सीड उगाया है, आप उसे पानी दोगे, वो पानी किसके थ्रू अंदर जाएगा, माइक्रोपाइल के थ्रू, है ना। वो ऑक्सीजन ले रहा है, फुसफुसी जो मिट्टी है, ढीली मिट्टी जो है, उससे ऑक्सीजन ले रहा है, that oxygen would also be taken by the micropyle.
उगने में इसका रोल है। तो डाइकॉट सीड का अगर आप यहाँ पर एक स्टैंडर्ड एग्जांपल लें तो आप मटर का दाना देख सकते हो हरे हरे कलर का, that would also be dicot. चने का दाना देख सकते हो, ग्राम देख सकते हो, बीन देख सकते हो, that would also be dicot. Dicots usually endosperm बहुत ज्यादा स्टोर नहीं करते, इनकी डेवलपमेंट के दौरान एंडोस्पर्म खत्म हो जाता है। तो बी, अ, बीन, ग्राम, पी, इनमें आपको स्टोर्ड एंडोस्पर्म नहीं देखने को मिलेगा, है ना। लेकिन मोनोकॉट्स के अंदर आपको यूजुअली एंडोस्पर्म देखने को मिलेगा, जैसे कि अगर कोई ग्रास है basically then you you will see endosperm, है ना। कैस्टर है, you will see the endosperm. वहाँ पर कुछ ऐसे सीड है Monocot के अंदर, जैसे ऑर्किड जो बहुत छोटे होते हैं उनके अंदर एंडोस्पर्म नहीं देखने को मिलेगा, बट यूजुअली उनके अंदर देखने को मिलता है, यहाँ पर थोड़ा सा कम है, right. So there will be seed coat also, seed coat लिख देते हैं। सीड कोट कौन कौन सा होगा? टेस्टा टेगमेन, ये हमें पहले से पता है, तो इसमें हमारी कोई भी टेंशन नहीं है। This is the dicot seed. अगर आप Monocot सीड की बात करते हैं, what would a monocot seed would look like? देखो यार, ये आपकी एम्ब्रियोनल एक्सिस है, ये आपकी एम्ब्रियोनल एक्सिस मान लो, ये आपकी एम्ब्रियोनल एक्सिस मान लो। अब एक्सिस में सबसे ऊपर ये जो पार्ट प्रेजेंट है, ये पार्ट क्या हो गया? जो ऊपर पार्ट प्रेजेंट है, what would it be called? It is plumule, it is plumule. And plumule का कवर क्या कहलाता है? प्लूम्यूल के ऊपर जो कवर है ये कहलाता है कोलियोप्टाइल। पी फॉर प्लूम्यूल और कोलियोप्टाइल में पी आ रहा है कोलियोप्टाइल। नीचे अगर आप देखेंगे तो प्लूम्यूल क्या था, इसके अलावा नीचे वाला पार्ट रेडिकल, रेडिकल का कवर अगर आप देखेंगे it would be coleorhiza, it would be coleorhiza. तो R for radicle, coleorhiza, R R आ रहा है, ये आपका कोलियोराइजा हो जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, this is the part of monocot seed, ठीक है। यहां पर ये जो रीजन आपको दिखाई दे रहा है, this is containing the endosperm, क्योंकि ये आपके यूजुअली Monocot एंडोस्पर्मस होते हैं, तो एंडोस्पर्म स्टोर करके रखेंगे इस बहुत बड़े पार्ट के अंदर। एंड यहाँ पे एक लेयर होती है जो इस एंडोस्पर्म को प्रोटेक्ट करती है या कवर करती है, इसे हम क्या कहते हैं, एल्यूरॉन लेयर, एल्यूरॉन लेयर। और एल्यूरॉन लेयर किसकी बनती है? एल्यूरो वर्ड कहीं पे भी आ जाए तो आराम से क्या लिख देना, प्यार से क्या लिख देना, प्रोटीन। एल्यूरॉन लेयर किसकी बनती है? प्रोटीन की बनती है, ठीक है। This is your monocot seed which is usually endospermous, है ना। जैसे orchids do not contain endosperm, वो अलग बात है, लेकिन इसके अलावा ज्यादातर कैस्टर हो गया and general monocots would contain endosperm. Orchids do not contain Endosperm. But other than that general, uh, you know monocots would be containing endosperm in them. तो ये आपकी एक्सिस है, एक्सिस के ऊपर आपका यू नो रेडिकल और प्रीम्यूल है, उनकी कवरिंग हो गई। सिलेप्टाइल कोलियोराइजा, यहां पर अलग से आप रूट कैप भी बना सकते हो फ्यूचर में, है ना। एंड यहां पर this is the main region जहां पर आपका क्या पाया जाता है, एंडोस्पर्म पाया जाता है। इस एंडोस्पर्म को कवर करने वाली ये जो हाईलाइटेड लेयर है इसे हम एल्यूरॉन लेयर कहते हैं, जो कि प्रोटीन की बनी होती है। This is a protein rich layer. There is only a single cotyledon over here, and monocots में एक सिंगल ही शील्ड शेप कॉटिलिडन होता है, शील्ड शेप्ड कॉटिलिडन होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, स्क्यूटेलम कहते हैं ग्रासेस में। ये इतनी बार सवाल पूछा जा चुका है NEET में जिसकी कोई हद नहीं है। शील्ड शेप स्क्यूटेलम आपका पाया जाता है मोनोकॉट्स के अंदर, इस बात को हमेशा याद रखना है, ठीक है यार। ये आपका सीड एंड फ्रूट हो गया। And now we would be proceeding towards the family, है ना। मैं थोड़ा सा सेटअप सीख रहा हूं, इसीलिए मैं पीवाईक्यूज इंटीग्रेट नहीं कर पा रहा हूं, but after a point of time, अभी एक दो दिन के अंदर आई एम ट्राइंग कि कैसे इनकॉर्पोरेट किया जाए चीज़ों को, तो हम पीवाईक्यू भी साथ साथ करने लगेंगे। और जो टॉपिक जिनके पीवाईक्यूज छूटे हैं बीच में, जैसे मॉर्फोलॉजी का पीवाईक्यू नहीं हुआ, I will make a separate session of that, है ना, तो उसमें कोई टेंशन नहीं है। एनिमल किंगडम के लास्ट तक के पीवाईक्यू हम लोग वैसे ही कर चुके थे। तो thank you so much guys for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बता दीजिए, और, अ, Telegram Channel को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर आपको नोट्स और काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिलना स्टार्ट हो जाएंगे। ऑलराइट, सबको शुक्रिया, bye bye, take care, lots of love, जय हिंद।